नमस्कार, Jharokha चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम class 12 की कविता यह दीप अकेला की व्याख्या करेंगे। इस कविता की व्याख्या के साथ साथ हम आपको इस कविता में आने वाले कठिन शब्द, संदर्भ, प्रसंग, काव्य सौंदर्य और कविता के प्रश्न उत्तर भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं class 12 की कविता यह दीप अकेला की व्याख्या।
अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता पर, इसको भी पंक्ति दे दो। यह जन है गाता गीत जिन्हें फिर और कौन गाएगा। पनडुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा। यह समिधा ऐसी आग हठीला बिरला सुलगाएगा। यह अद्वितीय यह मेरा यह मैं स्वयं विसर्जित। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता पर, इसको भी पंक्ति दे दो। यह मधु है स्वयं काल की मौना का युग संचय। यह गोरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय। यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तकता निर्भय। यह प्रकृत स्वयंभू ब्रह्म अयुतः, इसको भी शक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता पर, इसको भी पंक्ति दे दो। यह विश्वास नहीं जो अपनी लघुता में भी कांपा, वह पीड़ा जिसकी गहराई को स्वयं उसी ने नापा। कुत्सा अपमान अवज्ञा के धुंधवाते कड़वे तम में, यह सदा द्रवित चिर जागरूक अनुरक्त नेत्र। उल्लंब बाहु यह चिर अखंड अपनापा, जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धामय, इसको भक्ति को दे दो। यह दीप अकेला स्नेह भरा है गर्व भरा मदमाता पर, इसको भी पंक्ति दे दो। ये कविता थी। और अब हम इसमें जो कठिन शब्द आए हैं उनके अर्थ जान लेते हैं। स्नेह कहलाता है तेल, और स्नेह का तात्पर्य होता है प्रेम। मदमाता यानी नशे में डूबा हुआ। पनडुब्बा कहते हैं गोताखोर मनुष्य को भी, और पनडुब्बा नाम का एक पक्षी भी होता है जो जल में रहता है, जलचर प्राणी है। वह डुबकी लगाकर मछली पकड़ता है। कृति यानी भाग्यवान, समिधा यज्ञ की सामग्री, बिरला शायद ही कोई, विसर्जित यानी त्यागा हुआ, प्रकृति यानी प्राकृतिक, स्वयंभू यानी स्वयं पैदा हुआ, अयुतः यानी 10,000 की संख्या या असंबद्ध, कुत्सा यानी निंदा, मौना यानी टोकरा, अवलंब बाहु यानी उठी हुई भुजाएं। अब संदर्भ देखते हैं। प्रस्तुत काव्य पंक्तियां पाठ्य पुस्तक अंतरा से ली गई हैं। कविता का शीर्षक है yeh deep akela तथा इसके रचनाकार हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। और अब प्रसंग, कवि ने दीपक के प्रतीक के द्वारा मनुष्य की स्वतंत्रता और उसकी सार्थक सत्ता की अभिव्यक्ति की है। व्यक्ति की सत्ता को समाज की सत्ता के साथ जोड़कर कवि इस कविता में देखते हैं। व्याख्या, कवि कहते हैं कि एक दीपक जो तेल से भरा हुआ है और उसी की शक्ति लेकर जल रहा है, पर वह भी झूठे गर्व और अहंकार के कारण मद से भरा हुआ है। मद यानी नशा, मद यानी गर्व। उसे लगता है कि वह अपनी ताकत से जल रहा है, जबकि वह तेल पर निर्भर है, पराश्रित है। वह अकेलापन न रहे, इसलिए यही उचित होगा कि जहां पर दियों की कतार है वहीं पर उसे भी रख दिया जाए। एक व्यक्ति अकेला रहकर व्यक्तिगत व्यक्ति शक्ति का स्वामी बन जाता है, इसलिए उसे समाज की विपुल शक्ति के साथ जोड़ देने से जहां उसका अहंकार मिटेगा वहीं समाज और ज्यादा शक्तिवान बनेगा। यहाँ दीपक मनुष्य का प्रतीक है। एक छोटा सा दीपक अपने एक दायरे में प्रकाश फैलाता है, पर जहां 100 दीपक रखे हों वहां हम एक दीपक और जोड़ दें तो 101 दीपकों का प्रकाश 101 गुना हो जाता है। इसके द्वारा कवि कहना यह चाहता है कि एक मनुष्य समाज को अपना जितना योगदान देता है वह एक व्यक्ति का योगदान है, पर जब वह समाज से जुड़ जाता है तो सामाजिक योगदान बनकर के वह कई गुना ज्यादा अपने योगदान कर सकता है। कवि अज्ञेय जी कहते हैं कि यह एक मनुष्य है जो गीत गाता है, क्योंकि इसके सिवाय गीतों को भला कोई और क्या गा पाएगा। गीत गाने का काम मनुष्य करता है और वो कवि कहते हैं कोई दूसरा गा नहीं सकता। गोताखोर ही समुद्र में गहरे उतरकर सच्चे मोती ला सकता है, उसके अलावा और कोई नहीं ला सकता। दूसरा उदाहरण गोताखोर का है कि जो मूल्यवान मोती हैं उसे गोताखोर ही ला सकता है। यह उसी का कौशल है कि कोई दूसरा ऐसा नहीं कर सकता। इसी तरह यज्ञ वेदी में जो अग्नि प्रज्वलित होती है, वैसी आग सुलगाई जा सके ऐसा तो कोई बिरला ही कर सकता है। मनुष्य जैसी रचना अद्वितीय है, वैसी रचना और कोई नहीं है। यह बताने के लिए कवि ने कई उदाहरण दिए हैं कि प्रत्येक का अपना एक हुनर होता है, कौशल होता है और वही उस काम को कर सकता है। अपने स्व को विसर्जित कर दें तो हम सचमुच अनोखे और अद्वितीय हो जाते हैं। अज्ञेय जी अपने भाव को व्यक्त करने के लिए आगे जो उदाहरण देते हैं वो इस प्रकार हैं। यह उस प्राकृतिक शहद के समान है जिसे स्वयं समय ने अपनी टोकरी में युगों से संचित किया है। यह वह गोरस अर्थात गौ से प्राप्त होने वाले विविध तत्व हैं जो जीवन रूपी कामधेनु ने अमृत दुग्ध बनकर प्रदान किया है। और पौधे का वह नन्ना तथा कोमल अंकुर जो भीषण रूप से तप्त सूर्य को भी बिना किसी भय के निहारता रहता है, कठोर जमीन को तोड़कर बाहर निकलता है। खुद बहुत कोमल है लेकिन वह कठोर भूमि को भी तोड़ देता है और बाहर आता है। बाहर आकर के जो भीषण तप्त गर्म सूर्य है उसकी किरणों का वह सामना करता है। उसके जैसा कोई दूसरा नहीं हो सकता। यह अंकुर प्रकृति से जन्मा है, स्वयं निर्मित हुआ है, इसलिए यह ब्रह्म के समान है। हजारों सालों की आयु से युक्त है, अतः इसे भी शक्ति को दे दो, ये कवि कहते हैं। अगले पद में, स्टेंजा में कवि कहते हैं कि यह ऐसा विश्वास है जो चाहे अत्यंत लघु ही क्यों न हो, तब भी वह विचलित नहीं होता। वह उस पीड़ा के समान है जिसकी गहराई में कोई दूसरा और उस गहराई को माप नहीं सकता। मापा भी तो स्वयं पीड़ा ने ही मापा उसको। निंदा, अपमान और अवज्ञा के अंधकार में भी यह हमेशा ही अपनी आंखों में दूसरों के लिए करुणा लिए रहता है, सदा जागृत रहता है। आंखों में प्रेम की तरलता बनी रहती है। यह सदैव अपनी भुजाओं को ऊपर उठाए रखता है। उसके हृदय में अपनेपन का ऐसा भाव है जो कभी खंडित नहीं होता।
वह जानने की इच्छा से भरा हुआ है, प्रबुद्ध है और हमेशा से श्रद्धा में भी बना रहा है। इसलिए यही उपयुक्त होगा कि हम इस मनुष्य नामक प्राणी को भक्ति का भाव दे दें। ये व्याख्या थी। और अब इसका भाव सौंदर्य, काव्य सौंदर्य करेंगे पहले, फिर भाव सौंदर्य। काव्य सौंदर्य में पहला, खड़ी बोली में कविता की रचना की गई है। दूसरा, प्रगीत शैली का प्रयोग हुआ है। तीसरा, कविता में प्रतीक विधान और बिंब विधान का प्रयोग हुआ है। चौथा, अनेक उदाहरण प्रयोग में लाए गए हैं, इसलिए दृष्टांत अलंकार है। अनेक स्थलों पर एक ही वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार हुई है, वहां पर अनुप्रास अलंकार है, जैसे गाता गीत, कौन कृति, अपमान, अवज्ञा आदि। छठवां, जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय, इसमें रूपक अलंकार है। सातवां, कविता में शांत रस है। आठवां, यह मुक्त छंद शैली में रची गई कविता है। और नौवां, माधुर्य तथा ओज गुणों से यह कविता परिपूर्ण है। <coughs> सॉरी। और अब भाव सौंदर्य। अज्ञेय जी ने दीपक को प्रतीक बनाकर मनुष्य के विभिन्न मनोभावों और शक्तियों का चित्रण किया है। इस प्रकार साधारण मनुष्य में भी महान गुणों के होने की ओर कवि ने संकेत किया है। चलिए अब इसी कविता पर आधारित प्रश्नोत्तर करते हैं। प्रश्न पहला है, दीप अकेला के प्रतीकार्थ को स्पष्ट करते हुए बताइए कि उसे कवि ने स्नेह भरा, गर्व भरा और मदमाता क्यों कहा है। तो इसका उत्तर है, दीप अकेला के प्रतीकार्थ को इस तरह स्पष्ट किया जा सकता है कि जिस तरह एक अकेला दीपक अपनी सीमा में ही प्रकाश फैलाता है, उसी तरह एक अकेला मनुष्य भी अपना सीमित योगदान ही कर पाता है। पर यदि अकेले दीपक को दीपकों की कतार में रख दिया जाए और अकेले मनुष्य को मनुष्य समाज से जोड़ दिया जाए तो दोनों की ही शक्तियां और प्रभाव कई गुना बढ़ जाते हैं।
कवि ने स्नेह भरा इसलिए कहा है कि दिए में तेल भरा होने से ही दिया जलता है। मनुष्य की भी प्रेम पाकर और देकर ही अपने जीवन को समृद्ध बनाता है। गर्व भरा इसलिए कहा है क्योंकि दीपक जब प्रकाश देता है तो उसकी लौ निरंतर ऊपर की ओर बढ़ती जाती है और उसे इस बात का अहंकार हो जाता है कि वह प्रकाश प्रदान कर रहा है। मनुष्य में भी अपनी शक्ति का गर्व रहता है। मदमाता हुआ इसलिए कहा है क्योंकि दीपक की लौ लहराती रहती है और मनुष्य भी अपने अहंकार में चूर रहता है, उसकी चाल बिगड़ जाती है। और अब प्रश्न दूसरा, यह दीप अकेला है पर इसको भी पंक्ति दे दो के आधार पर व्यष्टि और समष्टि में विलय क्यों और कैसे संभव है, ये बताना है। तो उत्तर है, एक अकेला दीपक सीमित रूप से ही अपना योगदान कर पाता है, परंतु वही दीपक जब दीपकों की कतार में शामिल हो जाता है तो उनका समग्र योगदान कई गुना बढ़ जाता है। इस तरह एक को अनेक में बदला जा सकता है। यह आवश्यक भी है क्योंकि एक का योगदान अनेक के योगदान की तुलना में हमेशा ही कम होता है। दोनों का जुड़ना आवश्यक है। उनकी शक्ति और क्षमता का इसी से विस्तार होता है। और अब प्रश्न तीसरा, गीत और मोती की सार्थकता किससे जुड़ी है? उत्तर है, गीत की सार्थकता मनुष्य से जुड़ी है क्योंकि वही उसे गाता है। अगर मनुष्य गाए नहीं तो गीत का कोई अर्थ नहीं है। इसी तरह मोती की सार्थकता उस गोताखोर से संबद्ध है जो उसे समुद्र से निकाल कर लाता है। बिन गाया गीत और बिन खोजा मोती मूल्यवान होकर भी निरर्थक ही रहते हैं। और अब प्रश्न चौथा, यह अद्वितीय, यह मेरा, यह मैं स्वयं विसर्जित पंक्ति के आधार पर व्यष्टि की समष्टि में विसर्जन की उपयोगिता बताइए। तो इसका उत्तर इस तरह होगा कि जब व्यष्टि अर्थात इकाई का समष्टि अर्थात समूह में मिलाप होता है तो उसकी शक्ति, क्षमता और योगदान कई गुना बढ़ जाता है।
मनुष्य अपने आप में एक लघु इकाई है, उसमें कितने भी गुण हों, पर समाज से न जुड़ने पर उसके गुणों की कोई उपयोगिता नहीं रहती। जुड़ जाने पर वह अपना योगदान भी बढ़ा लेगा और बदले में समाज का योगदान भी हासिल कर सकता है। और अब प्रश्न पांचवा, यह मधु है डॉट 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 तकता निर्भय पंक्तियों के आधार पर मधु, गोरस और अंकुर की विशेषता बताइए। उत्तर है कि इस पंक्ति के आधार पर विशेषता इस तरह बताई जा सकती है। मधु की विशेषता यह है कि उसका एकत्रीकरण समय रूपी टोकरी में एक दीर्घ अवधि के दौरान होता रहता है। गोरस की विशेषता यह है कि वह जीवन रूपी कामधेनु से प्राप्त होता है और मनुष्य को ही देवपुत्र बना देता है, देवता बना देता है। अंकुर की विशेषता यह है कि वह इतना दुस्साहसी होता है कि कठोर भूमि को तोड़कर बाहर निकलता है और सूर्य की प्रचंडता का भी सामना कर लेता है। अब छठवां है भाव सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। का यह प्रकृत स्वयंभू डॉट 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 शक्ति को दे दो। इन पंक्तियों का करना है। तो उत्तर है भाव सौंदर्य, भूमि को तोड़कर उगने वाला अंकुर प्रकृति द्वारा निर्मित है, वह स्वयं बना है, उसे किसी ने बनाया नहीं, इसलिए वह ब्रह्म भी है। वह अकेला नहीं है, उस जैसे हजारों अंकुर हैं, इसलिए इसे भी शक्ति में जोड़ दिया जाए तो वह असंख्य गुना शक्तिवान हो जाएगा। ख यह सदा द्रवित चिर जागरूक डॉट डॉट चिर अखंड अपनापा। भाव सौंदर्य है, दीपक जलता है, उसकी बाती तेल में डूबी रहती है, इसलिए वह सदा तरल बना रहता है। कठोरता उसका गुण नहीं है, जलकर वह सदा जागरूक बना रहता है, सबके प्रति प्रेम भाव रखता है, सहयोग के लिए भुजाएं उठाए रखता है। इस तरह उसका हमारे साथ अटूट अपनापन है। ग जिज्ञासु प्रबुद्ध सदा श्रद्धामय, इसको भक्ति को दे दो। तो इसका भावार्थ इस तरह होगा कि दीपक और मनुष्य दोनों ही दोनों के विषय में कवि का कहना है कि वे सदैव नया जानने की इच्छा से युक्त रहते हैं। इसी कारण से उनमें प्रबुद्धता का गुण है। वे ज्ञान के प्रति अपनी श्रद्धा बनाए रखते हैं। इस तरह यह एक प्रकार से भक्ति भावना ही है, अतः उसे भक्ति में ही समर्पित कर देना चाहिए। और अब सातवां प्रश्न, यह दीप अकेला एक प्रयोगवादी कविता है। इस कविता के आधार पर लघु मानव के अस्तित्व और महत्व पर प्रकाश डालिए। उत्तर है, हिंदी काव्य साहित्य में जब नई कविता आंदोलन का दौर चल रहा था तब उसका मुख्य भाव था लघु मानव के अस्तित्व और महत्व को अभिव्यक्त करना। अज्ञेय जी इस आंदोलन के प्रधान कवि रहे हैं। इस लिहाज से इस कविता को समझने के लिए यह एक महत्वपूर्ण उपकरण है कि हम लघु मानव के अस्तित्व और महत्व को जान लें। नई कविता का जो लघु मानववाद था उसमें ये माना जाता था कि मनुष्य अपने आप में बहुत ही साधारण है, बहुत छोटा है, उसका अस्तित्व जो है, उसकी इयत्ता जो है वह बहुत ही नगण्य है। लेकिन उसे नगण्य मान करके उसकी उपेक्षा नहीं की जानी चाहिए, बल्कि उसके योगदान को अन्य मनुष्यों के साथ जोड़ देने से योगदान को कई गुना बनाया जा सकता है। इसी से समाज निर्मित होता है, राष्ट्र निर्मित होता है, संसार निर्मित होता है, समूची पृथ्वी का निर्माण होता है। कवि इस कविता में लघु मानव की तुलना एक नन्हे दीपक से करते हैं। जैसे एक दीपक अपनी क्षमता भर उजाला पैदा करके अंधकार को हटाने का महत्वपूर्ण काम करता है, उसी तरह साधारण और लघु मनुष्य भी अपनी क्षमताओं और योग्यताओं से समाज में योगदान करता है। ऐसे करोड़ों लघु मानवों के योगदान से ही समाज की प्रगति होती है, इसलिए उसकी उपेक्षा नहीं की जा सकती। जैसे बूंद बूंद से समुद्र बन जाता है, उसी तरह साधारण से साधारण मनुष्य के योगदान से समाज और देश का निर्माण होता है। प्रश्न आठवां, कविता के लाक्षणिक प्रयोगों का चयन कीजिए और उसमें जो सौंदर्य निहित है उसे स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, कविता के लाक्षणिक प्रयोग वाली पंक्तियां इस प्रकार हैं। पहला, यह दीप अकेला स्नेह भरा। दूसरा, इसको भी पंक्ति को दे दो। तीसरा, पनडुब्बा ये मोती सच्चे फिर कौन कृति लाएगा। यह गोरस जीवन कामधेनु का अमृत पूत पय। पांचवा, यह अंकुर फोड़ धरा को रवि को तकता निर्भय। अब इनके अंदर सौंदर्य क्या है वो देखते हैं। तो जो पहली पंक्ति थी उसमें दीपक से मनुष्य की तुलना की गई है, इसलिए प्रतीकात्मकता का सौंदर्य उस पंक्ति में है। पंक्ति दूसरे में पंक्ति का तात्पर्य समाज से है, इसलिए यहां भी प्रतीकात्मकता है। तीसरा जो पंक्ति है उसमें मोती खोजने का हुनर हो तभी हमको मोती मिल सकता है, तो पनडुब्बा जो है इसमें एक प्रतीक है। वहां पर जीवन को कामधेनु कहा गया है और उससे प्राप्त फलों को गोरस, इसलिए रूपक अलंकार है। और जो पांचवी पंक्ति है इसमें एक कोमल अंकुर अपने अपूर्व आत्मविश्वास से धरती तोड़ देता है और सूर्य के प्रचंड ताप का सामना करता है, यह शक्ति का प्रतीक है, तो इसमें प्रतीकात्मकता का सौंदर्य है। तो यह था अज्ञेय जी की पहली कविता यह दीप अकेला के शब्दार्थ, संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, काव्य सौंदर्य, भाव सौंदर्य और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर। कृपया इसे शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।